हेलो दोस्तों, मेरा नाम है खुर्शीद आलम और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा चैनल Bhargainkachef. आज मैं आपके लिए लाया हूं बहुत ही स्पेशल रेसिपी Caesarsalad. आज मैं आपको बताऊंगा आप आसानी से अपने घर में, अपने रेस्टोरेंट में Caesarsalad कैसे बना सकते हैं। Caesarsalad आपने यहाँ से बनाना स्टार्ट करना है। आपने लेना है एक डिप बॉल में बर्फ और बर्फ के अंदर आप आइस बार ऐसे तोड़ के रख दें इस तरीके से, ताकि एकदम ठंडा हो जाए और क्रिस्पी हो जाए। मतलब इसको बोलते हैं कड़क, करंची हो जाना चाहिए। ऐसे रख के आपने इसको रख देना है डीप फ्रीजर के अंदर, माइनस टेम्परेचर में आपने इसको रखना है। जो इसमें दूसरी सबसे जरूरी चीज है वो है ब्रेड। आपने ब्रेड का क्रोटन्स बनाना है। उसके लिए आपने चारों तरफ से ऐसे काट देना है और आप इसको लोफ से भी बना सकते हैं, जैसे कि जो गार्लिक लोफ होते हैं ब्रेड के, उससे भी आप बना सकते हैं। आप इस तरीके से काट लेंगे, देखिए। उसके बाद ऐसे इतना बड़ा आपने रखना है कम से कम, और इसको आपने रोस्ट करना है। फ्राई ना करें, सलाद के लिए रोस्ट ही अच्छा लगता है, फ्राई बहुत ही गंदा लगता है। आपने ऐसा नेट लेना है या फिर आप ट्रे में भी डाल सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। और इसको डाल देंगे ओवन के अंदर रोस्ट करने के लिए। ये फटाफट रोस्ट हो जाएगा। ये मैं इसको दो सौ साठ डिग्री टेम्परेचर में रोस्ट कर रहा हूं और ये कितनी देर में होगा मैं आपको निकालने के टाइम बताऊंगा। ये देखिए क्रोटन्स बहुत ही अच्छे से हो चुके हैं और इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। अब मैं क्या करूंगा, इसको ओवन के ऊपर रख दूंगा। अगर कहीं थोड़ा सा नरम हो अंदर तो वो अच्छी तरीके से कड़क हो जाए। इसको सिर्फ तीन मिनट लगाए ऐसा अच्छा कलर लेने के लिए। जब तक हमारे क्रोटन्स ठंडे हो रहे हैं और आइस बार एकदम क्रिस्पी हो रहा है, तब तक हम बना लेंगे इसकी ड्रेसिंग। ड्रेसिंग बनाने के लिए हम लेंगे दो स्पून मेयोनीज, Lemon Juice, थोड़े से Black Pepper, थोड़ा सा गार्लिक, नमक, ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप सलाद ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी कोई विनीगर या फिर लेमन से ड्रेसिंग बनाते हैं तो आपने उसमें चार दाने चीनी के भी डालने रहते हैं। ये ड्रेसिंग बना रहा हूं इसलिए मैंने पिसी हुई चीनी डाली है। और जो सबसे जरूरी है इसके अंदर वो है ये, इसको एल पी सॉस भी बोलते हैं और इसका नाम है वर्सेस्टरशायर सॉस। ये बहुत ही जरूरी है डालना।
और आपने इसमें थोड़ा सा परमेसन चीज ग्रेट करना है। थोड़ा चीज हम इसमें ऊपर गार्निश में भी डालेंगे और आप ड्रेसिंग में भी थोड़ा डालें जरूर। उसके बाद आपने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। आज मैं हाथ से मिक्स नहीं करूंगा क्योंकि ये सलाद की ड्रेसिंग है तो हाथ से मज़ा नहीं आएगा, तो आप इस स्पैचुला का इस्तेमाल करें। इस तरीके से आपने अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद आपने इसको कर लेना है टेस्ट। टेस्ट में एक ऐसा चटाका होना चाहिए, खट्टा होना चाहिए और हल्का सा स्पाइसी भी होना चाहिए ब्लैक पेपर की वजह से। ऐसी आपने बना लेना है ड्रेसिंग। अब ये देखिए लेट्यूस एकदम कड़क हो गया। ऐसे कड़क होना चाहिए, आवाज आना चाहिए जब आप ऐसे तोड़ेंगे ना। इस तरीके से आपने ठंडा कर लेना है, इसको कड़क कर लेना है। अब मैं ये एक बॉल में तोड़ लूंगा। आपने काटना नहीं है, इसमें नाइफ बिल्कुल नहीं लगाना है, आपने ऐसे तोड़ लेना है। और आप इसमें दूसरा लेट्यूस भी यूज कर सकते हैं अगर आपके पास आइसबर्ग नहीं है तो। रोमन लेट्यूस उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पर आइसबर्ग से बनाते हैं, ये थोड़ा अच्छा लगता है। और पोर्शन आपने अपने आप डिसाइड करना है आप कितना एक पोर्शन में देते हैं। ये देखिए इतना बहुत हो गया एक पोर्शन में, हम लोग इससे ज़्यादा नहीं देते हैं। अब मैं इसमें ड्रेसिंग मिला दूंगा। ये देखिए इस तरीके से आपने डालना है और ऐसे मिला देना है हल्के हाथ से। ऐसे मिलाने के बाद अब आपने इसको डाल देना है जिस बर्तन में आप पिकअप करा रहे हैं उसके अंदर। मैं हमेशा सलाद इस प्लेट में पिकअप कराता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है इसमें, क्योंकि इसमें क्वांटिटी ज़्यादा लगती है और भरा भरा लगता है। और सबसे जो फायदे की बात है इसमें आपको गार्निश नहीं करना पड़ती है कि ये गार्निश किया वो गार्निश किया। ये देखिए ऐसे आपने डाल देना है। अब ये बहुत ही बेहतरीन लगने लगा। अब आपने इसको ऊपर डालना है क्रोटन्स। ये देखिए इस तरीके से ऐसे डाल दें। और मैं आपको फिर से बता रहा हूं, अगर आप भूल गए हो, आपने सलाद में क्रोटन्स डालने के लिए कभी भी फ्राई नहीं करना है, रोस्ट करना है। आप हमेशा रोस्ट करें। उसके बाद गार्निश चीज, ये देखिए चीज बहुत ही जरूरी है। अगर आप चीज नहीं डालेंगे तो आपका Caesarsalad नहीं बनेगा। और एक चीज आपने इसके ऊपर डालना है, वो है ये हल्का सा फ्राई किया हुआ गार्लिक। अब जाके आपका Caesarsalad बना आपकी अपनी भाषा में, हिंदी में, और बहुत ही बेहतरीन सलाद बनके तैयार है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में आपका कमेंट का इंतजार करूंगा। आप लोग की बहुत ही फरमाइश होती है कि शेफ आप खा के भी दिखाया करो, तो आज मैं आपको खा के दिखाऊंगा क्योंकि ये सलाद बहुत ही बेहतरीन बना है और मैं बिना खाए रह नहीं सकता इसको, तो इसलिए मैं आज आपको खा के दिखाऊंगा।
बहुत ही शानदार टेस्ट का कोई जवाब नहीं है। आपने बनाना ज़रूर है और बना के फिर आपने मुझे कमेंट करके बताना है कि शेफ़ हमने बनाया और हमारा सलाद भी बहुत ही बेहतरीन बना। तो आज मैं आपके लिए लेके आया Caesarsalad और मैंने बहुत ही आसान तरीके से बताया आप आसानी से कैसे बनाएं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, मेरा काम पसंद आया, आपके दिल को टच किया तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।